Hello everyone, welcome to Runita's kitchen. आज हम बनाएंगे tikki और उससे बनाएंगे tikki chaat. ये tikki मैं बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनाऊंगी जो बहुत ही कुरकुरी और टेस्टी बनेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। Tikki बनाने के लिए हमें चाहिए चार उबले हुए आलू और तीन पीस ब्राउन ब्रेड। मैंने यहाँ ब्राउन ब्रेड यूज़ किया है, आप चाहें तो वाइट ब्रेड या आटा ब्रेड कोई भी यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हम आलू को मैश करेंगे। अच्छे से मैश करने के बाद हम इसमें ब्रेड को ऐड करेंगे। ब्रेड को ऐड करने के लिए आप एक पीस को इस तरह से हाथों में लें और इसे दोनों हाथों से मसलते जाएं, जिससे जो ब्रेड का चूरा है वो रेडी हो जाएगा और इसे आलू में ऐड कर दें। देखिए कितना फाइन चूरा बना है। अगर कोई मोटे पीस उसमें रह जाते हैं तो उसे हाथ में लेकर फिर से एक बार मैश कर दें। इसी तरह से बाकी दोनों ब्रेड का भी चूरा बना लें। तीनों ब्रेड को मैंने मसल कर हाथों से चूरा बना दिया है। अब हम इसको आलू में अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करके आलू और ब्रेड का इस तरह से एक डो तैयार कर लें। और अब हम इसमें और कुछ भी मसाले ऐड नहीं करेंगे, क्योंकि tikki हम या तो छोले के साथ बनाते हैं या उसकी चाट बनाते हैं जिसमें ऑलरेडी बहुत से मसाले होते हैं, जो ऐसे ही अच्छी बन जाएगी। अब इस तरह से एक पेड़ा हाथ में लें और इसे गोल गोल घुमाकर हाथों से थोड़ा दबा दें और ये हमारी tikki रेडी हो गई है। इसी तरह से हम दूसरा पेड़ा लेंगे हाथ में, इसे भी हाथ से इस तरह से दबाकर गोल रोटी जैसा पेड़ा बनाना है और इसे हल्के हाथों से प्रेस करके गोल शेप दे दें। आप चाहें तो बड़ी या छोटी किसी भी आकार की tikki बना सकते हैं। इसी तरह से सारी टिक्कियाँ रेडी कर लें। इस डो से दस टिक्कियाँ रेडी हुई हैं। अब तेल को गर्म करना रखेंगे। तेल जब पूरा अच्छे से गर्म हो जाएगा तो फ्लेम को हम लो पर करके इसमें टिक्कियाँ डालेंगे और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे। मैं टिक्कियाँ डालने का जो पार्ट है वो शूट नहीं कर पाई, I am so sorry for this. और इस तरह से आप ये टिक्कियाँ बाहर निकाल लें।
देखिए tikki बहुत ही कुरकुरी और बहुत ही अच्छी बनी है। कितना सुंदर कलर निकल कर आया है इसका। अब हम इसकी चाट बनाएंगे। पहले हम tikki chhole बनाएंगे। इसके लिए दो tikki प्लेट में ली है। इसके ऊपर अब जाएंगे छोले। अब ऐड करेंगे इसमें फ्रेश कर्ड, एक चुटकी नमक, एक चुटकी लाल मिर्च, इमली की खट्टी मीठी चटनी। अगर इसकी रेसिपी आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं प्लीज़। अब जाएगी इस पर हरी चटनी, प्याज, कटी हुई हरी मिर्च। Tikki chhole रेडी हैं, इसे सर्व करें। अब हम बनाएंगे tikki chaat. इसके लिए दो tikki प्लेट में लें। इस पर डालें फ्रेश दही। दही के बाद इसमें जाएगी हरी चटनी। हरी चटनी की रेसिपी मेरे चैनल पर दी हुई है, अगर आप चाहें तो वहां जाकर देख सकते हैं। इस पर जाएगी इमली की खट्टी मीठी चटनी। ये मैंने बिना मैदा बिना स्टार्च के बनाई है। इसके ऊपर जाएगा प्याज, कटी हुई हरी मिर्च, नमक, एक चुटकी लाल मिर्च। Tikki chaat रेडी है। Thanks for watching.